यहाँ सेओही जॉनजे की माँ से कहती है कि तुम दोनों माँ बेटे ने दस साल से कभी अपनी शक्ल नहीं दिखाई और अब जब वो नहीं रहे तो तुम आ गई यहाँ पर शोक मनाने और मुझे पता है कि तुम यहाँ पैसों के लिए आई हो और सुनो तुम्हें एक फूटी कोड़ी भी नहीं मिलने वाली है। अब वो उसे थप्पड़ मार देती है। सेओही पलट कर उन्हें मारने वाली होती है। तभी चियोंग आकर उसका हाथ पकड़ लेती है और कहती है कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई इन पर हाथ उठाने की। सेओही कहती है, तुम कौन हो? क्या तुम इसकी लड़की हो? मेरा हाथ छोड़ो। अब वो अपना हाथ छुड़ाने की कोशिश करती है, लेकिन चियोंग उसका हाथ छोड़ती नहीं है और अब वो उसका हाथ पकड़कर उसका सच देखने की कोशिश करती है। अब चियोंग को वो सब कुछ दिखाई देने लगता है कि किस तरह उसने जॉनजे के पिता को जहर दिया था और कहाँ पर उसने सारे सबूत छुपा कर रखे हैं। अब उसे सब पता चल जाता है। वो उससे कहती है कि तुमने बहुत सारे गुनाह किए हैं और तुम्हें इसकी सजा ज़रूर मिलेगी। यहाँ नमदू भी जॉनजे से आकर यही बात कहता है कि तुम्हें अपने पापा का पोस्टमार्टम नहीं कराना चाहिए, इस तरह किसी को परेशान करना गलत है। जॉनजे कहता है, ये तुम्हें क्या हो गया है, अचानक से तुम ऐसी बातें क्यों कर रहे हो? यहाँ चियोंग जॉनजे से कहती है कि वो उसे कुछ दिखाना चाहती है। अब वो उसके साथ सेओही के घर तक आ जाती है। यहाँ होंग जॉनजे को बताता है कि उसे यहाँ कोई सबूत नहीं मिल पाया है। अब चियोंग जॉनजे को अपने पीछे आने को कहती है क्योंकि उसने सेओही को इसी जगह पर जाते देखा था। होंग कहता है कि यहाँ पर हमने तलाशी ले ली है, यहाँ कुछ भी नहीं है। अब चियोंग बेसमेंट के दरवाजे को खोल देती है। अब वो देखते हैं कि अंदर वही जहरीले फ्लावर्स रखे हुए थे और यहाँ दीवार पर जलपरी की पेंटिंग भी बनी हुई थी। चियोंग उन्हें बता देती है कि यहाँ मादे यंग ही आया होगा और अब होंग सेओही को अरेस्ट करने आ जाता है और उससे कहता है कि तुम पर हियो के कत्ल का इल्जाम है और अब हियाई की बॉडी का पोस्टमार्टम किया जाएगा। चिहायन कहता है, तुम इन्हें इस तरह नहीं ले जा सकते, तुम्हारे पास क्या इस बात का कोई सबूत है कि मेरी माँ ने उन्हें मारा है? होंग कहता है, हमें तुम्हारे घर में सबूत मिल चुके हैं और अब वो सेओही को वहाँ से ले जाने लगते हैं। यहाँ तायो चाशिहा को घर छोड़ने जा रहा होता है। चाशिहा को बस में बैठी लड़कियों के शोर से परेशानी हो रही थी, इसलिए तायो उसके कानों में हेडफोन लगा देता है और फिर उसके कंधे पर सर रखकर सो जाता है। चाशिहा कहती है कि देखो तो जरा, ये बेचारा मुझ पर कितना मरता है और ये सोता हुआ कितना प्यारा लग रहा है, ये तो लड़कियों से भी ज्यादा क्यूट है। यहाँ जॉनजे और चियोंग अब घर आ जाते हैं। चियोंग जॉनजे को बताती है कि जब मैंने मादे यंग की याददाश्त मिटाई थी तब मुझे ये दिखाई दिया था कि जिसने हमें तीर से मारा था वो मादे यंग नहीं था बल्कि कोई और ही था। मुझे उसकी शक्ल दिखाई दी थी और उसको हम जानते हैं। जॉनजे कहता है कि कौन था वो। यहाँ सेओही अपना जुर्म कबूल नहीं कर रही थी, वो हर बार बस यही कह रही थी कि वो कुछ भी नहीं जानती, वो बेगुनाह है। यहाँ होंग जॉनजे को बताता है कि सेओही कुछ भी कबूल नहीं कर रही है और उसके खिलाफ कोई ठोस सबूत भी नहीं है और फिर सेओही को छोड़ दिया जाता है। यहाँ जॉनजे अब घर जा रहा होता है और तभी नमदू आकर उसके सर पर जोर से स्टिक मार देता है। अब जॉनजे बेहोश हो जाता है। यहाँ तायो जॉनजे को मारते हुए कैमरे में देख लेता है और फिर वो चियोंग को भी बता देता है और अब ये दोनों वही जाने लगते हैं। यहाँ नमदू जॉनजे को अब चिहायन के पास ले आया था। अब वो उसे रस्सी से बांध देता है। जॉनजे नमदू कहता है कि तुम ऐसा कैसे कर सकते हो, मैंने तुम्हें अपना दोस्त समझा था। नमदू कहता है चुप रहो, मैं ये सब सिर्फ पैसों के लिए कर रहा हूँ। और फिर वो उसका सुसाइड नोट दिखाकर कहता है कि हम इसे तुम्हारे रूम में रख देंगे और सब यही सोचने की तुमने खुदकुशी कर ली है। और फिर वो उसको जहर का इंजेक्शन लगा देता है। चिहायन कहता है अब तुम इस जहर से ऐसे ही मरोगे जैसे तुम्हारे पापा मरे थे। धीरे धीरे अब जॉनजे सेओही से कहता है कि मेरे पापा ने तुम्हें मुझसे भी ज्यादा प्यार किया और तुमने उनके साथ ऐसा क्यों किया? सेओही कहती है क्योंकि वो आदमी सारी जायदाद तुम्हारे नाम कराना चाहता था और मैं उसके साथ इतने सालों तक रही, उसने मेरे बारे में नहीं सोचा और इसीलिए मैंने उसे जहर देकर मार दिया और अब तुम भी मरोगे। इतना कहकर वो हंसने लगती है और फिर जॉनजे भी हंसने लगता है। वो इसलिए हंस रहा था क्योंकि असल में ये उसका एक प्लान था। अब वहाँ पर छुपे सभी पुलिस ऑफिसर्स बाहर आ जाते हैं और अब वो सेओही को अरेस्ट कर लेते हैं। जॉनजे ने सेओही की सारी बातें रिकॉर्ड भी कर ली थी। दरअसल ये प्लान नमदू का ही था क्योंकि उसने ये बात जॉनजे को पहले ही बता दी थी कि चीहायन ने मुझे तुम्हें मारने का ऑफर दिया है और फिर इन लोगों ने इसी बात का फायदा उठाया था। नमदू ने जॉनजे के सर पर प्लास्टिक के पाइप से मारा था और जॉनजे ने चेहरे पर खून भी नकली लगाया था और इस काम में उनका साथ पुलिस ने भी दिया था। अब तायो और चियोंग भी यहाँ पहुँच जाते हैं और तभी चिहायन गुस्से में पुलिस से बंदूक छीन लेता है और उसे जॉनजे पर तान देता है। अब जैसे ही चियोंग उसकी तरफ देखती है तो उसे उस इंसान का चेहरा याद आ जाता है जिसने अतीत में उन दोनों को मारा था और वो असल में चिहायन ही था और इस जन्म में भी वो इन दोनों को मारना चाहता है। अब वो जैसे ही गोली चलाता है तो चियोंग जॉनजे के आगे आ जाती है और गोली उसे लग जाती है। अब पुलिस चिहायन को पकड़ लेती है। यहाँ चियोंग अपने दिल में ये कह रही थी कि देखो जॉनजे, इस बार मैंने तुम्हें बचा लिया, पिछले जन्म में तुमने मुझे बचाया था। जॉनजे के तो अब आंसू नहीं रुक रहे थे, वो उसे जल्दी से हॉस्पिटल ले जाने लगता है और उससे बस यही कहता रहता है कि चियोंग मैं तुम्हें कुछ नहीं होने दूंगा। यहाँ ची हायन को जब पुलिस ले जा रही थी तो रास्ते में ही उसने जहर पी लिया था क्योंकि जब उसने नमदू को जॉनजे को मारने के लिए जहर के दो इंजेक्शन दिए थे तो नमदू ने उससे बस एक ही इंजेक्शन लिया था और एक ची हायन ने अपने पास रख लिया था और यही जहर अब उसने पी लिया है। और अब यहाँ जब उससे पूछताछ की जा रही थी तभी उसकी हालत खराब होने लगती है। यहाँ ऑफिसर होंग को आकर बता देता है कि चिहायन ने जहर खा लिया है। ये सुनकर सेओही तो हैरान रह जाती है। अब वो अपने बेटे को इस हालत में देखकर बहुत रोती है और उससे कहती है कि तुमने ऐसा क्यों किया बेटा। चिहायन कहता है कि मम्मी मुझे अपनी हार बर्दाश्त नहीं हुई, इसलिए मैं अब जीना नहीं चाहता और आपका बेटा होना मेरे लिए एक बहुत बड़ी बदनसीबी थी। बस इतना कहकर वो मर जाता है। अब सेओही अपने बेटे के लिए रो रो कर पागल हो रही थी। यहाँ हॉस्पिटल में चियोंग का ऑपरेशन चल रहा था, तभी नमदू जॉनजे को बताता है कि चिहायन ने जहर खाकर खुदकुशी कर ली है। ये जानकर जॉनजे हैरान रह जाता है। यहाँ अब चियोंग का ऑपरेशन सक्सेसफुली हो चुका था। डॉक्टर कहता है कि मैंने ऐसा केस कभी नहीं देखा, इस लड़की के दिल में गोली लगी थी और फिर भी ये बच गई, आखिर ऐसा कैसे हो सकता है? क्योंकि चियोंग तो एक जलपरी है, इसलिए गोली लगने के बाद भी उसकी जान बच गई। यहाँ अब जॉनजे की माँ चियोंग को देखने आ जाती है। वो जॉनजे से कहती है कि ये लड़की तुमसे तो बहुत प्यार करती है, इसने तुम्हें बचाने के लिए खुद गोली खा ली। यहाँ जॉनजे और नमदू अंकल से मिलने आए होते हैं, तभी अंकल को देखकर नमदू कहता है कि शायद मैंने इन्हें कहीं देखा है और तभी हम उसी सीन को देखते हैं जहाँ पर अंकल डॉक्यूमेंट्स लेकर कहीं छुप गए थे और तभी यहाँ पर नमदू आ जाता है। वो उसे यहाँ से निकलने का रास्ता बताकर उसकी मदद करने लगता है क्योंकि नमदू अपने पिछले जन्म में भी एक अच्छा इंसान हुआ करता था। यहाँ जैसे ही अंकल की आंख खुलती है तो वो नमदू को देखकर हैरान रह जाते हैं और उससे कहते हैं मैंने तो तुम्हें अभी अपने ख्वाब में देखा था, तुम तो पाकमून हो। नमदू कहता है कि ये पाकमून कौन है?
यहाँ नमदू और जॉनजे चियोंग के होश में आने का इंतजार कर रहे थे, तभी नमदू कहता है कि जॉनजे मुझे चियोंग बहुत अजीब सी लगती है क्योंकि ये एक जलपरी है, मुझे इसके बारे में पहले से ही पता चल गया था। ये सुनकर जॉनजे परेशान हो जाता है। नमदू कहता है कि तुम परेशान मत हो, मैं किसी को भी नहीं बताऊंगा तुम्हारी गर्लफ्रेंड के बारे में क्योंकि तुमने मुझ पर बहुत एहसान किए हैं। और तभी चियोंग को होश आ जाता है। जॉनजे उससे कहता है कि अगर तुम्हें कुछ हो जाता तो मैं तुम्हारे बिना नहीं जी पाता। चियोंग कहती है कि जॉनजे क्या तुमने किसी और लड़की को ढूंढने की कोशिश नहीं की? जॉनजे कहता है मैं तुम्हारे सिवा किसी और से प्यार नहीं कर सकता। यहाँ सेओही को अब पुलिस जेल ले जा रही थी और अब सेओही की सारी सच्चाई पूरे शहर को पता चल चुकी थी। यहीं पर जॉनजे की माँ भी थी। सेओही उनसे कहती है कि मैं वापस आऊंगी और तुमसे अपने बेटे का बदला लूंगी, देख लेना तुम, मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं। यहाँ मादे यंग फिर से डॉक्टर के पास पहुंच जाता है। वो उससे कहता है कि डॉक्टर मैं अपनी याददाश्त खो चुका हूँ और अब मैं सब कुछ याद करना चाहता हूँ कि आखिर मैं कौन हूँ, मेरी जिंदगी का मकसद क्या है। दोस्तों यहीं पर ये एपिसोड खत्म होता है, तो जल्दी ही मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में।